तेलुगु film hanuman 12 जनवरी को थिएटर्स में दस्तक दे चुकी है। रिलीज के साथ ही मूवी को लेकर रिव्यू भी आने शुरू हो गए हैं। इसी बीच एक बार फिर Adipurush का जिक्र छिड़ गया है। hanuman कम बजट में बनी film है, फिर भी film का वीएफएक्स दमदार है। सोशल मीडिया पर hanuman की तारीफ हो रही है। वहीं दूसरी तरफ Adipurush के बजट पर सवाल उठाए जा रहे हैं कि क्या यह सच में कई सौ करोड़ में बनी film थी। कुछ दर्शकों ने तो ओम राउत को साउथ डायरेक्टर से सीख लेने की भी सलाह दी है। hanuman का रिव्यू देते हुए एक यूजर ने कहा, अगर आपके पास film बनाने का अच्छा मौका है तो hanuman जैसी बढ़िया फिल्में बनाइए, ना कि Adipurush जैसी फिल्में। bollywood के लिए एक बड़ा सबक। film की पूरी टीम फायर है। प्रशांत वर्मा अवतार जैसी film बनाने की काबिलियत रखते हैं। तेजस सज्जा की परफॉर्मेंस शानदार है। एक अन्य यूजर ने कहा, ब्रह्मास्त्र और Adipurush अच्छे मौके को बर्बाद करने वाली फिल्में थी। क्या प्रशांत वर्मा जैसे लोगों को ये मौका मिला? इस बात पर यकीन करना मुश्किल है कि ऐसे कमाल के विजुअल और वीएफएक्स 30 करोड़ से भी कम बजट में तैयार हुए हैं। सारा क्रेडिट प्रशांत वर्मा को जाता है। साउथ की तारीफ करते हुए एक यूजर ने कहा, एक बार hanuman देखने के बाद ये बात साबित हो जाती है कि सिर्फ साउथ के डायरेक्टर्स जानते हैं कि सेंसिटिव प्रोजेक्ट्स को कैसे हैंडल करते हैं।